ये फ्रेंड्स दिस इस अरुन और आप देखरे रुरुन ब्लॉग और आज हम लोग आए रॉयल इंफिल्ड के शोरूम में इस शोरूम की डिटेल नीचे आपको स्क्रीन पे लिखी हुई मिल पारी होगी अगर आपको रॉयल इंफिल्ड का कोई भी प्रोडेक्ट लेना है या उसकी टेस्ट राइल लेनी है तो अब नीचे दिए के डिटेल पर जाके उनको कॉंटेक्ट कर सकते हैं अगर आपको प्रोडेक्ट पसंद आता है तो आप उसको पर्चेस भी कर सकते हैं तो आज हम लोग यहां पर आएं रिव्यू करने के लिए हिमालियन बीए सिक्स क जैसा कि आप देख पाएंगे इस शोरूम का मैं थोड़ा सा वॉक आराउंड देता हूं आपको यहां पर आप देख सकते हैं कॉंटेंटल जीटी और यह हैं इमालियन जिसका हम लोग रिव्यू करेंगे और यहां पर क्लासिक भी काफी बड़ी अमाउंट में अविलेवल यानि कि 840 mm जो विद है वो विदाउड मेरर हैं और जो इसकी हाइट है वो फ्लाइ स्क्रीन के साथ है जैसा कि आप देख पाएंगे इसके आगे जो फ्लाइ स्क्रीन लगी हुई है उसको साथ में इनकलीट किया गया है तब इसकी हाइट मेजर की गयी है इसका वील वेस 1465 5 mm है, seat height 800 mm है, जो की काफी decent है, थोड़ी सी ऊची बाइक है ये, और अगर हम curve weight की बात करें तो 199 kg है, जिसमें 90% fuel और engine oil भी include किया गया हुआ है, जैसा कि आप देख पाएंगे, इस bike को आप चरो तरफ से जब देखते हैं, तो ये एक bike proper off-roading bike लगती है आपको, इसके travel suspension काफी बड़े हैं, जैसा कि आप देख पाएंगे, इसके suspension है, वो काफी लंबा travel करते हैं, और अगर हम बात करें इसके टायरों की, तो ये off-roading section के टायर है, और ये tubeless टायर है, तो अभी आप इसका एक walk around देखिए, और इसके बाद हम लोग बात करेंगे, इसकी detail में, जैसा कि आ बाइक देख पा रहे होंगे, आगे से पिछे से, काफी अदा अच्छी लगती है, और एक bulb की बाइक समझ में आती है, इसका engine आप देख पाएंगे, काफी बड़ा है, और इसमें proper वही headlight दी हुई है, हेलोजेन की, और नीचे भी देख पाएंगे, छोटे सा एक bulb दिया तो जो इसका suspension है, वो है telescopic 41 mm का fog है, और यह 200 mm का travel करता है, यह 200 mm तक contract हो जाता है, फ्रंट जो tire है, वो 90 by 90 section का 21 inch का spoke wheel है, और इसमें tube less नहीं है, यह tube वाले tire है, और फ्रंट अगर brake की बात करें, तो इसमें front brake में ABS आता है, और यह एक dual channel ABS है, और जो पीछे वाले ABS है, वो switchable है, that means, अगर आप चाहें, तो पीछे वाले tire का ABS का बंद कर सकते हैं, लेकिन आगे वाला switchable नहीं है, और अगर हम बात करें, इसके disk की, तो इसमें 300 mm का disk brake आता है, और यह 300 mm का disk brake है, काफी बड़ा है, जैसा कि आभी आप देख पाएंगे, dual channel ABS की bending, side reflector और यह यह देख पा हम आता है, और जैसा कि आप देख पा रहेंगे, ABS का sensor लगा हुआ है, तो बाइक में आगे काफी बला tire लगा है, 21 inch का, जो आपको, जो undulation है, roads के, उनको absorb करने में काफी help करेगा, अगर हम बात करें, rear suspension की, तो इसमें monoshock absorber आता है, linkage के साथ, और इसका जो travel है, वो 180 mm का है, पीछे आप देख पा रहेंगे, chain, exposed chain है, rear tire जो है, वो 120 by 90 section का 17 inch का wheel है, और आगे 21 inch का है, पीछे 17 inch का है, और अगर हम बात करें, rear brakes की, तो जो इसकी rear brakes है, वो 240 mm के disc brake है, और इसमें single piston आता है, और ये बाइबर के brake है, और जो आप सामने disc brake देख पा रहेते हैं, फ्रंट मे उसमें dual या two piston floating caliper है, so braking इसकी काफी अच्छी है, जैसे कि आप पीछे से भी देख पाएंगे, tire इसका काफी broad है, और section tire है, और that means छोटोटे ये देख पा रहेंगे, ब्लॉक बने हुए है, जो काफी अच्छी grip प्रवाइड कराते हैं, और पीछे आप suspension देख पा रहेंगे ये mono shock absorber है, जो आप ये देख पाएंगे, ये mono shock absorber है, linkage के साथ, और इसका 180 mm का travel है, so काफी अच्छी आपको comfortable याँ पर प्रवाइड हो पाएगा, foot packs भी काफी अच्छी quality हैं, और जो आगे अला foot pack है, उसकी रवड आप बाहर निकाल सकते हैं, जब आप proper off-roading करेंगे, इस इसका जो meter console है, वो semi analog, semi destroy meter console है, जिसको मैं last में on करके भी तिखाऊंगा, और अभी आप देख पाएंगे, इसका meter console कुछ इस तरह का दिखता है, और नीचे switchable ABS का button भी दिया हुआ है, जिसको आपको 2-3 second तक दबा कर रखना है, तब आपका ABS बंद हो जाएगा, अगर हम बा meter motor दिया हुआ है, जो इसके mirror है, वो मिलकुल common से mirror है, इसमें कुछ ज़्यादा change नहीं है, basic mirror है, और अगर हम दूसरी तरफ की बात करते हैं, तो दूसरी तरफ यह आप देख पाएंगे, proper आपको metal finish के lever मिल जाएंगे, clutch action थोड़ा सा hard है, क्योंकि थोड़ा सा heavy engine है, और आप चाहें तो इसको दुबारा change करा सकते हैं, अपने हिसाब से लगवा सकते हैं, लोग लगवा लेते हैं, क्योंकि इस camera बिल्कुल basic से दिये हुए है, side में देख पा रहे होंगे, यह जो indicator है, वो 10 watt के दिये हुए है, इसमें bulb लगा हुए है, side में Royal Enfield का logo लगा हुए है, देख पा रहे होंगे, यह engraving की हुई है, काफी अच्छी लग रही है, और यह slit color है, जो की personally मुझे काफी पसंद आता है, इसका जो tank है, वो 15 लिटर की tank capacity के साथ आता है, और fuel injection हो तो आपको 2 लिटर रखना ही पड़ेगा, 2-2.5 लिटर तक, that means आप around 12.5 या 13 लिटर यूज कर सकते हैं, एक बार में, seat जो है काफी comfortable है, और काफी broad seat है, और यह split type है, तो आपको काफी अराम मिलेगा अगर आप बैठेंगे तो, और यह आप side में जो देख पा रहे होंगे, यहाँ पर आप mount वगरा, यह racks वगरा आप इसमें लगवा सकते हैं, पीछे देख पा रहे हो चोटा सा है carrier दिया हुआ है, जिसमें आपको समान वगरा रख सकते हैं, क्योंकि यह proper off-roading और tourer हिसाब से bike बनाई गई है, और side में आप हिमालेन देख पा रहे होंगे, काफी अच्छा लग रहा है लिखा हुआ, तो यहाँ पर देख पा रहे होंगे, यह royal infield logo को काफी बाइक का look personally मुझे काफी पसंद आता है, यह आप देख पारेंगे brake हैं और यह off-roading type के हैं, इसमें काफी अच्छे grip मिल जाती है, इसका जो engine है, वो 411cc का single cylinder 4-stroke SOHC, air cool plus oil cool दोनों हैं इसमें, और साथ में फिल injection है और BS6 engine है, जिसकी maximum power 24.3 bhp, 6500 rpm पे पहले 24.5 bhp आती थी, 0.2 bhp कम हो गई है, BS6 में, लेकिन जो इसका torque है, वो maintain है, यानि 32 Nm at the rate 4000-4500 rpm पे आपको यह power मिल जाती है, 500 speed का gear box है, अगर इसमें gear 6 दिये होते हैं, तो मेरे साब से काफी अच्छा होता है, लेकिन अभी भी यह अपने price को justify करती है, और इसमें जो gear है, वो sufficient है, इसमें coil cooler का आप radiator देख पा रहे होंगे, यहां से engine से oil इसमें आता है, ठंडा होके proper फिर वापेस engine में चला जाता है, single इसमें on दिया हुआ है, और नीचे आप देख पा रहे होंगे, metal plate लगी हुई है, जो कि road के hit होने से, यह नि कि जब bike road पे hit हो जाती है, तो यह जो metal plate है, वो engine क protect करती है, तो इस तरह यहां पर आप देख पार है, catalytic converter लगा हुआ है, जो कि BS6 में, BS6 bike में जरूरी है, यानि कि आपको हर एक BS6 bike में एक catalytic converter भी देखने को मिल जाएगा, और उसमें oxygen sensor भी लगा होता है, जो detect करता है, कि यह कितना pollution produce कर रही है, तो bike overall देखने में काफी अच section में जाके आप अपने question को लिख सकते हैं, वहाँ पर आपको proper answer मिल जाएगा, अब overall bike में आपको दिखा देता हूँ, bike काफी देखने में अच्छी लगेगी, और इसमें आप, इसमें lake blue, rock red, gravel gray, sleet color जो भी आप देख रहे हैं, और gray night black, इसके बाद snow white, यह आपको 6 color available हो जा पाइंगे, और आप comment section पर भी जाके, that means description box में जाके भी इसको पढ़ सकते हैं, so I hope आपको यह review पसंद आ रहा होगा, और अब मैं इस bike का, आपको meter on करके दिखा दूँगा, so जैसा कि आप देख पाएंगे, यह इसकी key है, और यह key बिल्कुल basic सी है, अब जैसा आप meter on करते है, आपको कुछ इस तरह गना जारा देखने को मिल जाता है, इसमें काफी information मिलती है, इसमें आपको compass भी मिल जाता है, rpm मिलता है, और side में fuel indication है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, और यहाँ पर mile और kilometer पर दोनों में speed आती है, और digital screen भी आपको देखने को मिल जाएगी, अब आप इसका exhaust note सुन लीजेगा, और अगर आप कुछ वीडियो पसंद आते हैं तो इसको like, share and subscribe जरूर करें, thank you for watching it.